दोस्तों स्वागत है आप सभी का Fantasy Inside के एक और नए प्रेडिक्शन वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं India vs Afghanistan के बीच में जो 3rd T20 match खेला जाएगा, यानी कि इस सीरीज का जो लास्ट मैच होगा उसका Dream11 Prediction के बारे में। देखो ये मैच बेंगलुरु के M chennaswmi क्रिकेट स्टेडियम पर खेला जाएगा। सो इस स्टेडियम का pitch report किस तरीके से है वो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। दोनों ही टीमों में आपने प्लेइंग इलेवन में क्या चेंजेस कर सकते हैं एंड उसी के साथ साथ दोनों ही टीमों में जो टोटल बाईस खिलाड़ी है, बाईस खिलाड़ी में कौन सा ऐसा ग्यारह खिलाड़ी है जो इस मैच में आप लोगों के लिए ग्रैंड लीग में बेस्ट ऑप्शन होने वाला है, वो भी मैं आप लोगों को आगे समझाऊंगा। सो ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है फैंटेसी क्रिकेट के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप लोग फैंटेसी क्रिकेट खेलते हो एंड इस मैच से अच्छा प्रॉफिट विन करना चाहते हो तो इस वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। सो देखो जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ना तब बहुत सारे लोग यहाँ पर रोहित शर्मा को कैप्टन बना रहा है एंड विराट कोहली को भी बहुत सारे लोग कैप्टन वाइस कैप्टन लेकर के जा रहा है। तो क्या ये प्लेयर्स इस मैच में आप लोगों के लिए बेस्ट सीवीसी का ऑप्शन होगा या फिर आपके पास और भी अच्छा यूनिक ऑप्शन है जो इस मैच में आप लोगों के लिए best captain and vice captaincy का ऑप्शन हो सकता है pitch report के अकॉर्डिंग जो आप लोगों को ग्रैंड लीग विन कराने में हेल्प करेगा। जो भी यूनिक ऑप्शन है वो मैं आगे आप लोगों को टीम क्रिएट करते समय बताऊंगा, बट सबसे पहले मैं आप लोगों को pitch report दिखाऊंगा क्योंकि pitch report जाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ का। सो चलिए सबसे पहले pitch report देख लेते हैं। सो मैच खेला जाएगा बेंगलुरु के M chennaswmi स्टेडियम पर। यह की टी ट्वेंटी इंटरनेशनल स्टेट की अगर बात करें तो देखो ज़्यादा इंटरनेशनल मैचेस यहाँ पर नहीं खेला गया है, सिर्फ सेवन मैचेस खेला गया है इस ग्राउंड पर एंड जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीमों ने दो मैचेस को विन किया है एंड चेजिंग करने वाली टीमों ने पांच मैचेस को विन किया है। सो चेजिंग करना यहाँ पर ज़्यादा ईजी रहता है क्योंकि बाउंड्री डायमेंशन बहुत ज़्यादा छोटा होता है एंड बाद में ड्यू भी आता है। सो चेस करना यहाँ पर टीम प्रीफर करता है एंड इस मैच में भी जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा ना, टॉस जीत के पहले बॉलिंग करने का ही फैसला करेगा। एवरेज फास्ट इनिंग्स स्कोर देख लो वन फिफ्टी फाइव का है, हाईएस्ट टोटल टू हंड्रेड टू का है जो इंडिया ने किया था एंड लोएस्ट टोटल है वन हंड्रेड ट्वेंटी टू का। एंड स्कोरिंग पैटर्न की भी अगर बात करें तो देखो वन फिफ्टी से बिलो अभी तक फोर टाइम स्कोर हो चुका है। हालांकि काफ़ी ज़्यादा छोटा ग्राउंड है, फिर भी यहाँ पर जितने भी मैचेस हुए ज़्यादातर मैचों में थोड़ा सा लो स्कोरिंग मैचेस ही हमें देखने को मिले। बट यहाँ पर अगर इंडिया फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है तो आप लोगों को एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है। वन फिफ्टी से लेकर वन सिक्सटी नाइन के बीच में वन टाइम स्कोर हुआ है एंड वन नाइन्टी के अबव यहाँ पर टू टाइम स्कोर हो चुका है। सो यहाँ पर मुझे लगता है इंडिया अगर बैटिंग फर्स्ट करेगा तो वन नाइन्टी प्लस रन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा। एंड अगर अफगानिस्तान की टीम फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है तो वन फिफ्टी से लेकर वन सिक्सटी के बीच में या फिर वन सेवेंटी के बीच में रन स्कोर होता हुआ दिखेगा। उसके अकॉर्डिंग ही हमें प्लेयर्स को सिलेक्ट करना होगा। अभी लास्ट मैचेस जो यहाँ पर खेला गया है उसका रिकॉर्ड देख लेते हैं, इसके अकॉर्डिंग ही हम लोग बॉलर्स को सिलेक्ट करेंगे। सो लास्ट मैच यहाँ पर खेला गया था इसी साल जो अभी वर्ल्ड कप के बाद इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया का टी सीरीज हुआ था, उसका एक मैच खेला गया था थर्ड दिसंबर को। इंडिया ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए उस मैच में 160 रन स्कोर किया था। ये गलती से मैंने 260 लिख दिया है, 160 होगा। एंड ऑस्ट्रेलिया 154 रन स्कोर कर पाया था। इंडिया वो मैच सिक्स रनों से विन कर गया था, मतलब ऑस्ट्रेलिया उस टोटल को चेस नहीं कर पाया था। एंड उस मैच में देखो पेसर्स को 11 विकेट मिला था एंड स्पिनर को मिला था सिर्फ फोर विकेट। सो बहुत लोगों को लगेगा कि इंडिया में मैचेस है सो स्पिनर अच्छा कर सकता है, नो डाउट स्पिनर यहाँ पर विकेट ले सकता है, बट मुझे लगता है पेसर्स यहाँ पर ज़्यादा विकेट लेगा, सो उसके अकॉर्डिंग ही बॉलर्स को सिलेक्ट करना। एक और मैच खेला गया था ट्वेंटी सेकेंड सितंबर ट्वेंटी नाइनटीन को इंडिया एंड साउथ अफ्रीका के बीच में, वो भी थोड़ा सा लो स्कोरिंग मैच था। इंडिया बैटिंग फर्स्ट करते हुए सिर्फ 134 रन ही स्कोर कर पाया था एंड साउथ अफ्रीका उस टोटल को चेस कर लिया था, बट साउथ अफ्रीका का भी सिक्स विकेट गिर गया था। उस मैच में पेसर्स को एट विकेट मिला था एंड स्पिनर को सिर्फ एक विकेट मिला था। साउथ अफ्रीका वो मैच नाइन विकेट से विन कर गया था। उससे पहले एक और मैच ट्वेंटी सेवन फरवरी को खेला गया था ऑस्ट्रेलिया एंड इंडिया के बीच में, ये मैच भी 2019 को ही खेला गया था इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया के बीच में। देख लो ये काफ़ी हाई स्कोरिंग मैच था। इंडिया ने बैटिंग फर्स्ट करते हुए 190 रन स्कोर किया था एंड ऑस्ट्रेलिया उस टोटल को भी चेस कर लिया था बहुत आसानी से। उस मैच में पेसर्स को सिक्स विकेट एंड स्पिनर को मिला था वन विकेट। ऑस्ट्रेलिया वो मैच सेवन विकेट से विन कर गया था। सो लास्ट थ्री मैचों में आप लोग देख सकते दो मैचों में टोटल चेज हुआ है एंड एक मैच में टोटल डिफेंड हुआ है। सो जो भी कैप्टन टॉस जीतेगा टॉस जीत के चेजिंग करना ही पसंद करेगा। लास्ट थ्री मैचों की पेस वर्सेस स्पिन की भी अगर बात करें, पेसर्स को ट्वेंटी फाइव विकेट मिला था एंड स्पिनर को मिला था सिक्स विकेट। सो इस बात का ध्यान रखना, पेसर्स यहाँ पर आप लोगों के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। सो इस बात का ध्यान रखना। आप देख लो पिछले मैच का इनका प्लेइंग इलेवन, इंडिया की प्लेइंग पिछले मैच का प्लेइंग इलेवन की अगर बात करें तो ओपनिंग करने आया था रोहित शर्मा के साथ जायसवाल, गिल पिछला मैच नहीं खेला था। उसके बाद विराट कोहली, शिवम दुबे, जितेश शर्मा, रिंकू सिंह, अक्षर पटेल, वाशिंगटन सुंदर, अर्शदीप सिंह, रवि बिश्नोई एंड मुकेश कुमार। ये था इंडिया का पिछले मैच का इलेवन। एंड इस मैच में क्योंकि ये लास्ट मैच है सो प्लेइंग इलेवन में फिर से चेंजेस होने वाला है। उसके बाद अफगानिस्तान की अगर बात करें, अफगानिस्तान की टीम शायद अनचेज जा सकता है। इब्राहिम जादरान के साथ रहमानुल्लाह गुरबाज ओपनिंग किया था, नंबर थ्री जी नबी, उसके बाद ए ओमरजाई, मोहम्मद नाबी, एन जादरान, के जानात, मुजीबुर रहमान, नूर अहमद, नवीनुल हक एंड फजल फारूकी। ये था अफगानिस्तान का इलेवन। अब यहाँ से कौन कौन सा प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होने वाला है एंड किसको आपको अपनी टीम में रखना होगा वो मैं सीधा Dream11 पर टीम क्रिएट करते समय ही आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलिए Dream11 के अंदर चलते हैं, वहाँ जाके हम लोग अपना टीम क्रिएट कर लेते हैं। सो दोस्तों अगर आप लोगों की इस मैच की कॉम्बिनेशन की बात करें तो आपके पास दो ऑप्शन है, सेवन प्लस फोर का कॉम्बिनेशन आप लोग क्रिएट कर सकते हो या फिर सिक्स प्लस फाइव का कॉम्बिनेशन के साथ आप लोग जा सकते हो। सेवन प्लस फोर का कॉम्बिनेशन यहाँ पर ज़्यादा आइडियल हो सकता है इस मैच के लिए। इंडिया से आप लोगों को सेवन प्लस को लेना होगा क्योंकि बहुत छोटा ग्राउंड है एंड इंडिया का बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों ही बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। सो यहाँ पर इंडिया एक तरफा मैचेस को विन कर सकता है। सो सेवन प्लस फोर का कॉम्बिनेशन बेस्ट होने वाला है। अभी मैं वही ट्राई करने वाला हूँ। देख लो विकेट कीपिंग की अगर बात करें, सबसे पहले मैं इंडिया से ही प्लेयर्स लूंगा। सो फिल्टर करके ही प्लेयर्स को लेते हैं ताकि आप लोगों को भी समझने में ज़्यादा आसानी हो। देखो इंडिया की तरफ से दो ऑप्शन है, संजू सैमसन एंड जितेश शर्मा। पिछला मैच जितेश शर्मा खेला था एंड संजू सैमसन ये मैच खेल सकता है जितेश शर्मा के प्लेस पर।
बाद में जो भी अपडेट होगा मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर अपडेट दे दूंगा। सो इसके लिए टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना। सबसे पहले टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पर है, सो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना अगर आप लोग अपडेटेड रहना चाहते हो। एंड हाँ, मेरा फाइनल टीम भी आप लोगों को टेलीग्राम पर ही मिलेगा। आप देखो विकेट कीपिंग में दो ऑप्शन है, संजू सैमसन एंड जितेश शर्मा। पिछले मैच में जितेश शर्मा ने उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया था, सो अभी दोनों ही मेरे लिए उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा। आप लोग दोनों को इजीली ड्रॉप कर सकते हो। अगर इंडिया फास्ट इनिंग्स में बैटिंग करता है एंड संजू सैमसन खेलता है तो आप लोग रख के चल सकते हो। सेकेंड इनिंग्स में बैटिंग में ड्रॉप कर देना क्योंकि संजू सैमसन का बैटिंग थोड़ा सा नीचे आएगा। अब बैट्समैन की अगर बात करें, देखो रोहित शर्मा 85% सिलेक्शन है। रिसेंटली टी ट्वेंटी में उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है, बट रोहित शर्मा काफ़ी अच्छा प्लेयर है। अभी वर्ल्ड कप में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था। सो रोहित शर्मा आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट पिक हो सकता है, स्पेशली इस ग्राउंड पर। सो रोहित शर्मा को आप लोग को रखना होगा। विराट कोहली की अगर बात करें, देखो विराट कोहली का होम ग्राउंड है, आईपीएल में आरसीबी की तरफ से इसी ग्राउंड पर खेलते हैं एंड बहुत ज़्यादा सेंचुरी भी किया है इस ग्राउंड पर। सो विराट कोहली इस मैच में आप लोगों के लिए, आप लोग इसको आंख बंद करके लेना। एंड हाँ, कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी इसको बना सकते हो इस मैच में, बहुत सेफ ऑप्शन होने वाला है आप लोगों के लिए। शुभमन गिल ने भी आईपीएल में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है इस ग्राउंड पर। सो अगर खेलता है मेरे लिए इस मैच में इंपॉर्टेंट होगा। अभी मैं नहीं ले रहा हूँ क्योंकि पिछला मैच नहीं खेला था। उसके बाद रिंकू सिंह की अगर बात करें, देखो 33% सिलेक्शन है। फास्ट इनिंग्स में अगर इंडिया बैटिंग करता है, अगेन रिंकू सिंह आप लोगों के लिए ट्रम्प कार्ड होने वाला है क्योंकि फास्ट इनिंग्स में बैटिंग में डेफिनेटली विकेट गिरेगा एंड जल्दी बैटिंग आ सकता है। सो उस केस में इस ग्राउंड पर रिंकू सिंह अच्छा परफॉर्मेंस करेगा। सो बैटिंग फास्ट में रिंकू सिंह को लेना, वरना रिंकू सिंह को ड्रॉप भी आप लोग कर सकते हो। अभी मैं रिंकू सिंह को अपने टीम में रखूंगा। जायसवाल की अगर बात करें 65% सिलेक्शन है, लेफ्ट हैंडर्स है एंड ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट टी ट्वेंटी सीरीज में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था। सो जायसवाल भी बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है अभी इस मैच में। ऑलराउंडर की अगर बात करें, देखो तीनों ही ऑलराउंडर पिछले मैच खेला था, अक्षर पटेल, वाशिंगटन सुंदर एंड शिवम दुबे। अक्षर पटेल ने पिछले मैच में काफ़ी अच्छा बॉलिंग किया था। सो अक्षर पटेल यहाँ पर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है बॉलिंग फास्ट में एंड बैटिंग फास्ट में उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा। सो अभी मैं अपने टीम में सिर्फ शिवम दुबे को रखूंगा क्योंकि पावर हिटर है, सो इसको बैटिंग फास्ट में प्रमोट किया जा सकता है। सो शिवम दुबे आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होगा, काफ़ी अच्छा प्लेयर है। वाशिंगटन सुंदर एंड अक्षर पटेल अभी उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा, बट अगर आप लोग चाहो तो अक्षर पटेल को लेके जा सकते हो, बट अभी मेरे टीम में प्लेस नहीं बन पा रहा है, सो मैं अभी अक्षर पटेल को नहीं रखूंगा। अर्शदीप सिंह को मैं रखूंगा, बॉलिंग में बहुत इंपॉर्टेंट होगा। रवि बिश्नोई भी बहुत इंपॉर्टेंट होगा। सो अभी ये दोनों बॉलर्स रहेगा मेरे टीम में। एंड मुकेश कुमार की अगर बात करें, बॉलिंग फास्ट में ये इंपॉर्टेंट हो सकता है, बॉलिंग सेकंड में शायद उतना इंपॉर्टेंट नहीं होगा, तो उस केस में ड्रॉप भी कर सकते हो। एक और बार देख लो प्रीव्यू सेवन प्लेयर्स का। बैट्समैन में मैंने रोहित शर्मा, विराट कोहली, रिंकू सिंह एंड जायसवाल को रखा है। ऑलराउंडर में मैंने शिवम दुबे को लिया है सिर्फ एंड बॉलिंग में अर्शदीप सिंह एंड रवि बिश्नोई को रखा है। कुलदीप यादव अगर खेलता है तो रवि बिश्नोई के प्लेस पर खेलेगा, उस केस में इंपॉर्टेंट हो सकता है आप लोगों के लिए। अफगानिस्तान की अगर बात करें तो देखो विकेट कीपिंग में आपके पास दो ऑप्शन है, रहमानुल्लाह गुरबाज एंड ए अली खिल। ए अली खिल अभी तक नहीं खेला है, सो इस मैच में खेलने का अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, बट अभी मैं रहमानुल्लाह गुरबाज के साथ ही जाऊंगा क्योंकि ओपनिंग करने आएगा एंड पावर प्ले में काफ़ी ज़्यादा तेज खेलता है and hit and miss type के प्लेयर्स है, उतना ज़्यादा कंसिस्टेंट नहीं है, बट पावर प्ले में अच्छा बैटिंग करता है। सो अभी मैं रहमानुल्लाह गुरबाज को अपने टीम में रखूंगा। उसके बाद बैटिंग की अगर बात करें तो देखो I Zadran, Rahmat Shah and H Zazai, ये चार ऑप्शन है। यह से आपके लिए सिर्फ एक ही बैट्समैन है जो इंपॉर्टेंट हो सकता है एंड और वो है आई जादरान। काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्लेयर्स है, अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है, बट अभी मेरे टीम में प्लेस नहीं है, सो इसको मैं नहीं रखूँगा। तो अगर आप लोग रखना चाहते हो तो आई जादरान को रख सकते हो, इंपॉर्टेंट हो सकता है। ऑलराउंडर की अगर बात करें तो मैं मोहम्मद नाबी को अभी अपने टीम में रखूँगा, काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर्स है, हालांकि रिसेंट परफॉर्मेंस उतना अच्छा नहीं है। ये उमरजाई मास्टरी ऑप्शन है आप लोगों के लिए। जीन अभी पिछले मैच में काफ़ी अच्छा बैटिंग किया था, सो इसको आप लोग ले सकते हो बैटिंग फर्स्ट में। के जुनेद की अगर बात करें, इसको जीएल में ही ट्राई कर सकते हो, वरना इसको ड्रॉप कर देना स्मॉल लीग से। एंड जीन अभी आप लोगों के लिए अच्छा पिक होने वाला है इस मैच में, बट अभी मैं एक बॉलर्स के साथ जाना पसंद करूंगा एंड मैं यह से अभी फाजल फारूकी को अपने टीम में रखने वाला हूँ। उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर नवीनुल हक, मुजीबुर रहमान, पिछले मैच मुजीबुर रहमान ने काफ़ी अच्छा बॉलिंग किया है, सो अगर आप लोग सेफ जाना चाहते हो तो मुजीबुर रहमान को भी ले सकते हो, बट क्योंकि फास्ट बॉलर्स के ज़्यादा विकेट मिलता है, सो मैं यहाँ पर अभी फजल फारूकी को ही बैक करने वाला हूँ। सो ये मेरे टीम में रहेगा। आप कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी की अगर बात करें तो देखो इस मैच में आप लोगों के लिए best safe captain and vice captaincy का ऑप्शन होने वाला है विराट कोहली, यशस्वी जायसवाल, गिल अगर खेलता है तो गिल भी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। एंड बॉलिंग में अगर बात करें तो देखो यहाँ से अर्शदीप सिंह आप लोगों के लिए अच्छा वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन होगा एंड रवि बिश्नोई भी आप लोगों के लिए अच्छा वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन होगा। सो ये कुछ अच्छा कैप्टन एंड वाइस कैप्टनसी का ऑप्शन है। बाकी फाइनल अपडेट मैं आप लोगों को टेलीग्राम पर दे दूंगा। देखो अभी मैं अपनी टीम में विराट कोहली को कैप्टन करूंगा एंड वाइस कैप्टन करने वाला हूँ जायसवाल को, क्योंकि अच्छा बैटिंग पिच दिया जाएगा, सो बैटर्स अच्छा करने वाला है, इसीलिए मैं बैटर्स को ही कैप्टन एंड वाइस कैप्टन लेके जा रहा हूँ। एक और बार मेरी टीम का प्रीव्यू देख लो, इसके अकॉर्डिंग ही आप लोग टीम क्रिएट करना। एंड एक दो चेंजेस मैं यहाँ पर टॉस के अकॉर्डिंग, pitch report के अकॉर्डिंग करूँगा। जो भी फाइनल अपडेट होगा टेलीग्राम पर मिल जाएगा, सो टेलीग्राम पर फॉलो कर लेना।